इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ फ्रेंड्स अगर आपके पास है IQZ6 Lite 5G का मोवाइल तो उसमें आप दोस्तों जो है वाइफाई QR कोड को आप स्कैन कैसे कर सकते हैं मतलब QR कोड से वाइफाई कनेक्ट कैसे कर सकते हैं आपको जो है वाइफाई का पासवड भी नहीं डालना पड़ेगा और आपका वाइफाई जो है उस डिवाइस से कनेक्ट हो जाएगा सिर्फ QR कोड को स्कैन करके तो वो कैसे कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ चलिए जादा समय ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बड़े से पहले चैनल पर रहे हैं चैनल सस्ट्राइब करिएगा पासवाले नोटिफिकेशन बेल को दवा कर और जरूर्ड क्लिक करिएगा इसके लिए आपको जाना है अपने IQJet 6 Lite 5G मॉइल फोन के सेटिंग्स में सेटिंग्स में जाने पर यहां नेटवर्ड का इन इंटरनेट का आप्शन मिलता है इस पर क्लिक करना है इसमें आपको यहां वाइफाइ का आप्शन मिलेगा अब आपको जिस फोन का वाइफाइ क्यूर कोड स्कैन करके वाइफाइ करनेट करना है उस मॉइल फोन में वाइफाइ का क्यूर कोड ओपन कर लेना है जैसे यहां मेरा रियल मी का फोन है तो इसमें मैं Wi-Fi QR Code को scan करके इस phone से connect करना है तो चलिए मैं इसमें Wi-Fi का QR Code open कर लूँगा तो Wi-Fi QR Code open करने के लिए आपको जाना होगा settings में और Realme का phone है तो settings में जाकर connection and sharing पर click करके personal hotspot में जाना होगा और hot spot को जवाप on करेंगे तो एक QR Code का option लिए QR Code पर click कर देना है और चलिए हम finger लगाते हैं तो यहापर देख सकते हैं हमारे Realme phone का Wi-Fi का QR Code आ चुका है जैसे हमारा phone का यह Wi-Fi का scanner इसको जब scan कर लेगा तो connect हो जाएगा चलिए मैं scan देता हूँ करा तो आप देख सकते हैं कि जैसे ही Wi-Fi का scanner में उस Wi-Fi QR Code को scan किया तो connect हो गया इस तरह के साथ दो Wi-Fi QR Code को आप scan करके जो है QR Code की मदब से Wi-Fi connect कर सकते हैं वीडियो पसंद आया है लाइक करके चैनल सब्सक्राइब जरूर करिएगा